अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज हम लोगों ने क्लास में यूनिट टू पेट्रियोटिज़्म पे बात की थी और हम लोग इसकी ट्रांसलेशन और इसके जो इंग्लिश टू इंग्लिश मीनिंग है वो कवर कर चुके हैं। तो जिन स्टूडेंट्स की क्लास मिस हो गई थी या जिनको क्लास के अंदर कोई प्रॉब्लम थी, उसके लिए मैं ये लेक्चर आप लोगों को ऑफलाइन भी प्रोवाइड कर रहा हूँ। तो पेरेंट्स से रिक्वेस्ट है अगेन कि अगर आपके बच्चों की क्लास मिस हो रही है तो प्लीज़ आप उनसे ये लेक्चर शेयर कर दी जा दी जा करें। Thank you. सो बच्चों स्टार्ट करते हैं। हमारे चैप्टर का टाइटल है पेट्रियोटिज़्म। तो पेट्रियोटिज़्म क्या होती है? हुब्बुल वतनी। तो यहाँ पर हम लोगों को पेट्रियोटिज़्म के बारे में जो है वो कॉन्सेप्ट दिए जाएंगे। स्टार्ट करते हैं। Patriotism means love for the motherland or devotion to one's country. हुब्बुल वतनी का मतलब है कि अपने वतन और अपने मुल्क के लिए मोहब्बत और अकीदत। A patriot loves his country and is willing to sacrifice when the need arises. एक मुहिब वतन हमेशा तैयार रहता है और जब ज़रूरत पड़ती है तो वो अपनी जान देने से भी गुरेज़ नहीं करता। मतलब वो अपनी जान देने के लिए हमेशा तैयार रहता है जब भी उसके मुल्क को ज़रूरत पड़ती है। The word patriot comes from the Latin word patriota which means countryman. कि जो लफ्ज़ पैट्रियट है, मुहिब वतन है, ये एक लातीनी ज़ुबान से निकला है लफ्ज़ पैट्रियोटा, जिसके मतलब क्या है? मुल्क का रहने वाला, यानी मुल्क का बाशिंदा। It is considered a commendable quality. इसको इंतहाई आला किस्म की खूबी समझा जाता है। Patriotism gives people the strength and courage to safeguard the interest of country and nation. हुब्बुल वतनी जो होती है वो लोगों को ताकत और हौसला देती है कि वो अपने मुल्क और कौम के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ कर सकें। For a patriot the sovereignty, integrity and honour of the country are of supreme values on which no compromise can be made. एक हुब्बुल वतन के लिए, यानी जो बंदा मुहिब वतन हो, अपने मुल्क से प्यार करता हो, उसके लिए अपने मुल्क की अज़मत, इज़्ज़त और सालमियत से बढ़कर कोई वैल्यू नहीं होती, कोई बात नहीं होती। और वो इन अखलाकी अकदार के ऊपर जो इंतहाई आला किस्म की बातें हैं कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करता, यानी को कोई भी समझौता करने के लिए तैयार नहीं होता। Patriots render sacrifice for the preservation and protection of these values. तो हुब्बुल वतन जो लोग होते हैं, मुहिब वतन, वो अपने मुल्क की इन अखलाकी अकदार का तहफ़्फ़ुज़ और इनको महफूज करने के लिए जान की कुर्बानी देने से भी दरेग नहीं करते। Quaid Azam Mohammad Ali Jinnah was a nation builder and a great patriot. Quaid Azam Mohammad Ali Jinnah मेमार कौम और अजीम मुहिब वतन थे। He wanted to protect the values, culture and tradition of the Muslims of the subcontinent. वो बर सग़ीर के मुसलमानों के अखलाक, रिवाज और जो इस तहज़ीब थी उसकी हिफाजत करना चाहते थे, उसको महफूज करना चाहते थे। He gave the Muslims a sense of identity by securing a separate homeland for them. उन्होंने मुसलमानों की जो शनाख्त थी उसको महफूज किया। किस तरह महफूज किया? उनको एक अलग वतन की फॉर्म जो है वो प्रोवाइड की, एक अलग वतन उनको मुहैया किया। इस तरह उन्होंने मुसलमानों के अंदर शनाख्त का जो है वो एहसास पैदा किया। He said we must develop a sense of patriotism which galvanizes us all into one united and strong nation. उन्होंने फरमाया कि हुब्बुल वतनी हमें अपने अंदर पैदा करनी चाहिए क्योंकि ये हम सब लोगों को एक ताकतवर और मज़बूत कौम की शक्ल में इकट्ठा करती है। The spirit of patriotism makes us stay alert in the case of foreign invasion. जो हुब्बुल वतनी का जज्बा है ये हमें बैरूनी हमलों की सूरत में बिल्कुल तैयार रखता है। In the history of Pakistan there are many instances where people when people laid down their lives for the defence of the country. Pakistan की तारीख़ में ऐसी बहुत सी मिसालें मौजूद हैं जब लोगों ने मुल्क की खातिर अपनी जानों का नजराना, मुल्क के दिफा की खातिर अपनी जानों का नजराना पेश किया। In the wars of 1965, 1961 and the Kargil war many brave soldier gave their lives in an attempt to protect the homeland. उन्नीस सौ पैंसठ, उन्नीस सौ इकहत्तर और कारगिल की जंग में हमारे बहुत से बहादुर सिपाहियों ने वतन की हिफाजत करते हुए अपनी जानों का नजराना पेश किया। Captain Mohammad Sarwar, Major Tufail Mohammad, Major Aziz Bhatti, Pilot Officer Rashid Minhas, Major Mohammad Akram, Major Shabbir Sharif, Sawar Mohammad Hussain, Lance Naik Mohammad Mehfooz, Captain Colonel Sher Khan and Havildar Lalak Jan all embraced martyrdom while fighting bravely for their motherland. इन सब शुहदा ने अपने मुल्क की जानी खातिर तहफ़्फ़ुज़ करते हुए मुल्क का बहादुरी से अपने मुल्क के लिए लड़ते हुए जानें दी और शहादत जो है वो शहादत का जाम नोश किया। All of them were awarded Nishan-e-Haider, the highest military award given to the great patriots who laid down their lives for the country. इन सबको पाकिस्तान की फ़ौजी तारीख़ का सबसे बड़ा जो मतलब अवार्ड है निशान हैदर तमगा है वो दिया जाता है गया है और ये उनको दिया जाता है जो मुल्क की हिफाजत करते हुए अपनी जानों का नजराना पेश करते हैं। Patriotism therefore is not just a feeling. यही वजह है कि पैट्रियोटिज्म हुब्बुल वतनी सिर्फ एक एहसास नहीं है। It is a living spirit. ये एक ज़िंदा जज्बा है that continuously inspires and guides a nation, जो लगातार एक कौम को यानी कि उनका जज्बा बढ़ाता है और उनको रहनुमाई फ़राहम करता है। In the words of S W Scott, S W Scott के अल्फाज में, a man devoid of patriotic spirit, एक ऐसा बंदा जो हुब्बुल वतनी के जज्बे से महरूम हो, is like the one who, एक ऐसे बंदे की तरह है जो breathes there the man with soul so dead, एक ऐसा बंदा जो सांस लेता है लेकिन उसकी रूह मुर्दा है। Who never to himself has said, यानी उसने अपने आप से कभी भी ये नहीं कहा this is my own my native land, ये मेरा अपना और मेरा अपना वतन है।
तो बच्चों, अगर हम लोग इंग्लिश टू इंग्लिश मीनिंग्स की बात कर लें यहाँ पे तो पेट्रियोटिज्म यहाँ पर लव फॉर कंट्री को रिप्रेजेंट कर रहा है। मदर लैंड जो होता है वो हमारा मतलब वतन होता है होम लैंड होती है। डिवोशन जो है डिवोशन को हम लोग क्या कह सकते हैं? सेक्रीफाइस कह सकते हैं। डिवोशन को अटैचमेंट कह सकते हैं हम लोग। इसी तरह रिस्पेक्ट कह सकते हैं। आगे अगर हम लोग आए विलिंग विलिंग को रेडी कहते होते हैं। सेक्रीफाइस ले डाउन नीड यानी कि रिक्वायरमेंट अराइजेज प्रोड्यूस अक्कर ये कर लेंगे इसका। उसके बाद हम लोग कंट्री मैन पे आ जाएँगे तो फिर person living in a country बाशिंदा पीपल लोग कमेंडेबल आउटस्टैंडिंग यानी जो काबिल तारीफ़ बात हो क्वालिटी यानी कि खूबी गुड थिंग स्ट्रेंथ यानी कि पावर करेज यानी बहादुरी सेफ़ गार्ड यानी महफूज करना, इसको हम लोग कह सकते हैं प्रोटेक्ट करना इंटरेस्ट यानी मफाद यानी गुड थिंग गुड बीइंग और उसके साथ sovereignty integrity and honour of the country ये सारी बातें आपस में इंटरचेंज हो सकती हैं, यानी ये आपस में एक दूसरे के सैनोनम है। सुप्रीम <clears throat> सबसे अच्छी, सबसे आला आउटस्टैंडिंग कंप्रोमाइज़ कंप्रोमाइज़ को हम लोग क्या कह सकते हैं, यानी कि जिसके ऊपर हम लोग no no chance no chance हम लोग इसको कह सकते हैं, यानी कि कोई इसमें मतलब समझौता करने की कोई इसमें ऐसी बात है नहीं, हम नहीं करेंगे। सेक्रीफाइस है बच्चों ले डाउन करना प्रिजर्वेशन महफूज करना प्रोटेक्ट करना और प्रोटेक्शन प्रिजर्वेशन करना सेम हो गया। उसके बाद आ जाएगा बिल्डर यानी कि बनाने वाले फादर जिसे हम लोग कहते होते हैं, और उसके साथ साथ आ गया हमारे पास कल्चर ट्रेडिशन वैल्यूज़ ये सारी चीज़ें आपस में इंटरचेंज हो जाएँगी। सब कॉन्टिनेंट पाकिस्तान, बांग्लादेश और इंडिया जब इकट्ठे हुआ करते थे, वो सब कॉन्टिनेंट था। He gave the Muslim a sense sense यानी कि एहसास, यानी कि स्पिरिट जज्बा आइडेंटिटी यानी आउटलुक पहचान सिक्योरिंग गेटिंग सेपरेट सबसे अलग जो होता है सफिशेंट जिसे हम लोग कहते हैं सेल्फ सफिशेंट होमलैंड जो है वो वतन हो गया कंट्री हो गया। इसी तरह डेवलप प्रोड्यूस गैल्वनाइजेज गैल्वनाइजेज को हम लोग कह सकते हैं इकट्ठा करना गैदर करना यूनाइट करना और यूनाइट को जो है हम लोग गैल्वनाइज भी कह सकते हैं। इसके साथ साथ बच्चों <clears throat> स्टे अलर्ट यानी चौकस रखना विजिलेंट रखना, मुस्तैद रखना एफिशिएंट रखना और इन्वेजन यानी अटैक यानी हमला इंस्टेंसेस यानी एग्जांपल्स मिसालें डिफेंस प्रोटेक्ट उसके साथ अटेम्प्ट यानी कि ट्राई कोशिश प्रोटेक्ट सिक्योर महफूज करना। आगे आ जाए इम्ब्रेस्ड टू अचीव मार्टरडम यानी शहादत डेथ होती है, लेकिन शहादत जो है वो डेथ एक ऐसी जिसके अंदर अल्लाह पाक की रज़ा और बहुत खुशी वाली जो मौत है वो मार्टरडम होती है। और उसके साथ बच्चों अवार्डेड यानी कि कन्वे करना, उनको देना बेस्टो करना B E S T E T O W bestow करना। इसी तरह हाईएस्ट सबसे आउटस्टैंडिंग वाला जो होता है वो हो गया। और इसके साथ आगे आ जाए हम लोग अगर Continuously, incessantly, without any limit और इंस्पायर यानी कि अराइज़ करना आ, उसके साथ साथ आ गया बच्चों डिवॉइड डिवॉइड यानी कि महरूम होना ऐसा ऐसी चीज़ जो हमारे अंदर ना हो विदाउट इस तरह और क्या हो सकता है बच्चों ब्रीथ यानी कि सांस लेना आपका हो गया और नेटिव जो होता है ये लोकल होता है। तो ये बच्चों इसके वर्ड मीनिंग थे।